सिर्फ इंसानों के साथ नहीं, जानवरों के साथ भी हमारे कर्म संबंध होते हैं और किस तरीके से ये जो जानवर हैं और मनुष्यों के बीच के संबंध हैं, ये कई कई जन्मों तक हमारे साथ चलते हैं। इसी गहरे रहस्य को हम मर्सिया की सत्य कहानी के थ्रू समझने की कोशिश कर रहे हैं। डॉक्टर रॉबर्ट द्वारा उनका पास्ट लाइफ रिग्रेशन किया गया था और जैसा कि मैं पिछली कड़ी में ज़िक्र कर चुकी हूँ कि मर्सिया एक छोटे कद की लड़की थी और इस वजह से उन्होंने समाज में बहुत एक अपने आप को कटा हुआ महसूस किया था समाज से, निगलेक्ट महसूस किया था और ऐसी अवस्था में वो बहुत सारे अलग अलग घोड़े भी, बिल्लियाँ भी, कुत्ते भी, मुर्गियाँ भी, बहुत सारे अलग अलग जीवों के संपर्क में आई और उन्हें उन्होंने पेट के रूप में रखा और एक गहरी अटैचमेंट, जैसे बाकी दुनिया को छोड़कर उनका जानवरों से और पशु पक्षियों से गहरा लगाव हो गया था। तो ये क्यों था? ये पूर्व जन्म का संबंध था, तो इस तरीके से क्यों खुला? क्या रीज़न था इन जीवों का उनकी लाइफ में? मर्सिया का जो पास्ट बर्थ निकल कर आता है, मर्सिया पास्ट बर्थ में एक सर्कस के ऑनर की बेटी थी, यानी उनका जो पूर्व जन्म है उनका पूरा समय, ये लगभग ये 1870 के आसपास का वक्त है नॉर्थ वेस्ट यूनाइटेड स्टेट में, जहां उनके पिता की सर्कस हुआ करती थी। जब मर्सिया को ये जानकारी मिली तो मर्सिया हैरान थी, क्योंकि वो बचपन से ही सर्कस की लाइफ के प्रति आकर्षित होती थी। उसे सर्कस बड़ी प्रिय थी। उसका एक आम बच्चों को सभी को होता है सर्कस का शौक, लेकिन उसे कुछ ज़्यादा ही था। अच्छा, यहाँ पर जो एक और बहुत महत्वपूर्ण बात निकल कर सामने आई वो ये कि आ, ये जो जानवर थे, ये लगभग सभी जानवर जो आज उसके बर्थ में थे उस सर्कस में उसका हिस्सा हुआ करते थे, लेकिन वो जानवर किसी और रूप में होते थे। जैसे जो आज उसकी बिल्लियाँ थी वो उस सर्कस में उनके कुत्तों के रूप में हुआ करते थे। जो आज उसका घोड़ा था वो उस बर्थ में उसके हाथी के रूप में हुआ करता था। और भी बहुत से जीव उसने पाले और आज भी उसे जीवों के प्रति गहरा आकर्षण है, लेकिन ये क्यों था, इसके पीछे रीज़न क्या था? ये प्रकृति आपको स्पष्ट रूप से जहाँ से आप मैक्सिमम सीख सकते हैं, समझ सकते हैं आपकी कैपेसिटी के अनुसार, वहीं से आपके लिए रास्ता निकाल के लेके आती है जहाँ से आप सबसे गहराई से जाके जुड़ सकते हैं। जैसे कि आपको जिस चीज़ से डर लगता है उस चीज़ का डर निकालने के लिए जो सबसे कारगर हो सकता है, पहले आपको उस डर से सामना कराया जाएगा और फिर वो डर आपके अंदर से निकाला जाएगा। इस तरीके से ये प्रकृति कार्य करती है।
अब इसी तरह से जो मर्सिया थी, जैसे कि हमने, मैंने पिछली कड़ी में भी बताया था कि मर्सिया की पर्सनैलिटी अपने आप को एक लीडर के रूप में देखना, मतलब आप कुछ उसमें, जबकि वो कद में छोटी थी, इस वजह से उसे निगलेक्ट किया, थोड़ा उसको बुली किया जाता था बचपन से, तो इस बात से वो परेशान थी, लेकिन साथ ही साथ वो अपने आप को सबसे अलग और कहीं ना कहीं सुपीरियर रूप में भी देखती थी। ये उसकी पर्सनैलिटी का एक हिस्सा था। अब ये सारे जो अलग-अलग जीव उसकी लाइफ में आए, ये उसे क्या सिखाने के लिए आए? जब सोल वर्ल्ड में अपनी प्लानिंग को देखती है मर्सिया, तो ये जान पाती है कि ये सभी जानवर जो आज उसकी ज़िंदगी में हैं, ये उसके सोल प्लान का हिस्सा थे और इन सब का कुछ ना कुछ मकसद था, कुछ ना कुछ सिखाने के लिए आए थे ये स्टेसी को, मर्सिया को। अब मर्सिया के इस केस में एक और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ निकल कर आई। जैसा कि डॉक्टर न्यूटन और ब्रायन विज ने भी एक बात कही थी कि हमें इस तरह के एक्सपीरियंस नहीं कि बहुत बहुत रेयर कोई है। डॉक्टर न्यूटन को तो फिर भी कुछ कुछ है, लेकिन ब्रायन विज के मामले में बहुत कम, नगण्य नगण्य उनके एक्सपीरियंस है, जब उन्होंने ये देखा है कि किसी इंसान का बर्थ पूर्व जन्म में किसी जानवर के रूप में रहा हो। लेकिन ये जो मर्सिया की स्टोरी है, इसमें डॉक्टर रॉबर्ट के साथ जो एक्सपीरियंस रहा मर्सिया का, उसमें एक चीज़ निकल कर आई जिसमें ये मैसेज दिया गया मर्सिया की बिल्ली के थ्रू कि वो पास्ट बर्थ में ह्यूमन बॉडी का एक्सपीरियंस ले चुकी है, लेकिन अब वो दोबारा इस एक्सपीरियंस से गुजरना नहीं चाहती। यहाँ पर उसके द्वारा ये मैसेज दिया गया क्योंकि जो कई जानवर हैं, क्यों वो मानव रूप में नहीं आना चाहते? क्योंकि वो भावनात्मक गहराइयाँ और भावनाओं की जो चरम सीमाएँ हैं, देखिए हमें ऐसा लगता है कि हम मनुष्य हैं ना, हम सुपीरियर हैं, ये जानवर है ना, ये हमसे इन्फीरियर हैं। लेकिन थोड़ा सा अलग नज़र से देखिए, इस नज़र से देखिए कि इनमें फीलिंग्स तो हैं, लेकिन उतनी गहरी नहीं है, उतना गहरा इनके अंदर भावनाओं का उमड़ घुमड़ के नहीं उम बरसती हैं इन पे। इनका चेतना का स्तर इतना ऊंचा नहीं है, है चेतना का स्तर, ये भी घर बनाते हैं, ये भी बच्चे पैदा करते हैं, इतना ऊंचा नहीं है जितना मनुष्यों का। लेकिन इससे ऊंचा होने से क्या हो रहा है, कहीं कहीं हम लोग अपनी भावनाओं में बहकर दर्द में भी तो चले जाते हैं। देखो गुस्सा, नफरत, ये सारी फीलिंग्स, जलन, ये हम में ज़्यादा होती है ना, हम इंसानों में, ये चलते चलते रहती है, सालों सालों ज़िंदगी ज़िंदगी चलती हैं। जानवरों में भी नहीं के बराबर होती हैं, और होती हैं तो वो उसी मोमेंट ख़त्म होती हैं। अब ये बात हम मनुष्यों को समझ में नहीं आने वाली, क्योंकि हम अपने आप को सुपीरियर समझते हैं। अगर उलझे भी हैं तो बहुत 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 छोटे स्तर पर।
खैर, इसी पॉइंट पर ब्रायन विज ने एक बात और कही थी। उन्होंने कहा था कि हो सकता है कि जब हम मानव जीवन में होते हैं तब जो उस जीवन में अगर कभी किसी ने जी जानवर रूप में कोई जीवन जिया भी होगा, महत्वपूर्ण नहीं होती हैं वो यादें। इसीलिए इस तरह के एक्सपीरियंस उन्हें नहीं हुए हैं कि जिसमें किसी व्यक्ति ने कहा हो कि वो जानवर के रूप में रहा है। अच्छा, ये मोस्टली नहीं देखने में आते हैं इस तरह के एक्सपीरियंस। इसके पीछे यही वजह हो सकती है कि शायद जब आप मनुष्य रूप में आए हैं तो आपका कोई अगर बर्थ रहा भी है ऐसा जानवर रूप में तो उसकी महत्ता शायद इस बर्थ में आपको कुछ सीखने सिखाने में इतनी ज़्यादा नहीं होगी। खैर, ये एक अलग विषय है क्योंकि जैसे डॉक्टर न्यूटन की रिसर्च में कुछ कुछ इस तरह का निकल के आया, ब्रायन विज का कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा, डॉक्टर रॉबर्ट का भी सीधे तौर पर ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं रहा। इसी तरह से अगर हम आचार्य रजनीश की बात करें, गुरु रजनीश के आश्रमों में जो पास्ट लाइफ रिग्रेशन करवाया जाता है उसमें बहुत सारे लोगों के ये अनुभव रहे हैं कि हाँ, हमने अपने आप को अलग-अलग योनियों में देखा है। लेकिन मैं अगर अपने स्वयं के विचार अनुसार कहूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने कोई जीवन किसी जानवर के रूप में जिया भी होगा तो वो आपको कुछ सिखाने के लिए होगा। जैसे कि एक जगह पर मर्सिया की बिल्ली के द्वारा उसे ये मैसेज मिला कि वो उसे नारित्व के गुण सिखाने के लिए उसके जीवन में थी, क्योंकि सचमुच बहुत महत्वपूर्ण रोल था उसकी बिल्ली का। जैसे कि उनकी मम्मी जी बहुत बीमार रहती थीं तो एक माँ की तरह टेक केयर करती थी वो अपनी मम्मी की, और ये चीज़ कहीं ना कहीं उन्होंने अपनी बिल्ली से सीखी थी। एक नारी होने के लिए आपको, आप अपने से ज़्यादा किसी और की केयर कर रहे हैं, तभी तो एक माँ माँ यही तो होती है ना। तो ये एक क्वालिटी होती है, नारित्व का गुण होता है, वो गुण सचमुच उस बिल्ली के द्वारा सीखा था मर्सिया ने। तो मेरे विचार से ये जो छोटे, अगर किसी ने जीव रूप में, जानवर रूप में बर्थ भी लिया है तो वो कोई एक लेसन आपने कोई सीखना था, वो आपने सीखा, लेकिन फिर उस बर्थ का वो सीख लिया आपने, एक चीज़ आपने अचीव कर ली, वो आपको आ गई, लेकिन फिर उस बर्थ का कुछ इम्पैक्ट आपकी ह्यूमन लाइफ पर नहीं पड़ता होगा। शायद इस वजह से ज़्यादातर जो पास्ट लाइफ रिग्रेशन के केस होते हैं, किसी भी तरह से हों, चाहे आप स्वयं के एक्सपीरियंस से गुज़रें, चाहे आप किसी चैनल के थ्रू गुज़रें, चाहे आप स्वप्न के माध्यम से पास्ट लाइफ का एक्सपीरियंस करें, फीलिंग्स के माध्यम से करें। आपको अच्छा देखे होंगे आपने केस जिनको याद रहते हैं अपने पास्ट लाइफ, वो भी आपको मनुष्य के रूप में ही बात करते मिलेंगे, यही बताएंगे कि हमारा उस गांव में बर्थ हुआ था, ये ऐसा एक्सपीरियंस था। कोई विरला विरला शायद ही, मैंने तो आज तक ऐसा कोई केस कभी यूट्यूब पर भी नहीं देखा जिसमें कोई ये कहे कि मैं एक जानवर के रूप में था। रेयर कोई केस होता है, सौ में से कोई एक।
और उसकी तो पहचान भी बड़ी मुश्किल है, उसको तो आप क्रॉस चेक भी नहीं कर सकते। जैसे कि अब मनुष्य का मनुष्य रूप में रीबर्थ होते हैं तो आप उसको फिर चेक कर सकते हैं कि हाँ, हम जानकारी खोज भी इनके निकाल सकते हैं, जैसे कि मैंने बहुत सारे केस शेयर करे हैं। लेकिन अगर कोई बोले कि मेरा बर्थ पास्ट लाइफ में गाय के रूप में था, शेर के रूप में था, कुत्ते के रूप में था, तो आप उसको क्रॉस चेक भी नहीं कर सकते हैं। कैसे करेंगे? अब मैं किस तरीके से इन चीज़ों को एक्सप्लेन करूँ, मैं खुद भी नहीं समझ पा रही हूँ। जैसा कि वॉक इन वॉक इन के बारे में भी मैंने कुछ एक वीडियो बनाई है जिसमें मनुष्य के शरीर में कुछ वक्त के लिए किसी और आत्मा, चाहे उसका मार्गदर्शक कह लीजिए, जब मुश्किल परिस्थितियाँ होती हैं वो नहीं झेल सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में उनके स्थान पर कुछ वक्त के लिए रोल प्ले करती हैं। इसी तरह की कुछ स्थितियाँ जानवरों के बीच में भी होती हैं। ये चीज़ निकल कर आई है डॉक्टर रॉबर्ट की रिसर्च में, लेकिन बहुत डिटेल में उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं बताया है, लेकिन हाँ काफ़ी कुछ निकल के आया है। जानवरों और मनुष्यों के इस रिलेशन के विषय में अगली कड़ी में जिक्र किया जाएगा। मर्सिया की कहानी के सभी भाग, इस नाम से आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक playlist मिल जाएगी जिसमें आपको मर्सिया की स्टोरी की सभी भाग मिलेंगे और आगे आने वाली कड़ियाँ भी आपको उसी playlist में मिलेंगी। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें।